स्वागत है दोस्तो आपके अपने यूटूब चैनल डिफेंस एस्टेडी 3.0 पे तो दोस्तो आज हम आप लोगों को CISF Constable Tradesman के लिए बड़ी जानकारी देने जा रहे हैं कि आप लोगों का फीजी कल कब होगा कितना दिन बचा है फीजी कल का एडमिट काड कब आएंगे फीजी कल कितना किलो मीटर होगा तो दोस्तो एक बड़ी भरती है आप लोग देख सकते हैं जिसका लास्ट डेट ऑनलेन अपला है 20-12-2022 तक चलने वाला है और यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तो यहाँ पर आप लोगों का जो फर्स्ट प्रोसेस है वह क्या है फीजी कल प पारत के कुल बिभिन जितने भी सेंटर है सभी पर कराए जाएंगे तो देखे दोस्तों यहाँ पर क्या बताया गया है कि अटमीट कार्ड एट्嗎 == found the CISF recruitment website और यहाँ पर देखें website का नाम दिया गया है तो दोस्तो download admit cards for each stage form examination तो दोस्तो आज हम आप लोगों को इस वीडियो में सारी चीजे बताने बाले हैं तो यहाँ पर देख लिजे और आपको हम ये भी बताएंगे कि आपका admit card physical से कितने दिन पहले आएगा आपका exam आपका physical किस राज में होगा और किस center पर होगा हम ये भी आप लोगों किस वीडियो में बताने बालते हैं यहाँ पर देख लिए constable cook constable cobbler constable tailor washerman, sweeper, penter, mason, palumber सब ही के लिए एक बड़ी भरती है और इसमें आप लोगों को jam के तयारी करना है किसी भी student को इसको miss नहीं करना है दोस्तो बहुती बढ़िया भरती है अब देखें यहाँ पर दिया गया है यहाँ पर सारी जानकारी इस notice के अंदर बताया गया है कि आप लोगों का जो physical है वह कितना किलोमीटर होगा तो सबसे पहले हम जान ले यहाँ पर कि आप लोग देखें यहाँ पर लिखा गया है physical extender test PhD PT और conduct by recruitment center मतलब भारत के विभीन सेंटरों पर आप लोगों को कराया जाएगा और यहाँ पर देख लीजे आप लोगों को admit card है वह online आएगा पहले आप लोगों को PhD होगा मतलब height check होगा जो student height में pass हो जाएगे उनको running कराया जाएगा जो running में pass हो जाएगे उनको trade test कराया जाएगा और जो trade test में pass हो जाएगे उनको document कराया जाएगा और जो document में pass होगे सभी चीज में पास हो जाएंगे उनका ही exam का admit card आएगा फिर आप लोगों का medical होगा समझ गे अब चलिए यहाँ पर भी देख लिए सारी चीज बताया गया है आप लोगों का online offline दोनों इसमें आप लोगों की exam हो सकता है अब देख लिए यहाँ पर आप लोगों का height क्या रहने बाला है तो आप लोगों का जो first process है physical उसमें आप लोगों को height 170 cm लगने बाला है चेस्ट आप लोगों को 80-85 cm लगेगा URS, SC, EWS and OBC candidate को और female candidate को 157 cm height लगेगा अब चलते हैं और बात करते हैं running हेले दोस्तो आज हम बात करने वाले हैं SCGD Constable भरती परिक्षा 2013 के best book के बारे में जोकी चक्षु परकासन की नवीनतम पाठकर एबं पाइटर्न पर आधारित ये book है महिला पुरुस दोनों के लिए देख सकते दोस्तो self study guide इस book में आप लोगों को समानी बुधी मत्ता तर्क सकती एबं सभी विसायों का एक साथ दिया गए देख सकते दोस्तों 2822 प्रस्ट यहां पर देख लिए तीन सोल्व पेपर सो परतिसत न्यू सिलेबस पर आधारित ये book है चक्षु परकासन की देख लिए बिल्कुल न्यू पाइटर्न एबं सिलेबस पर आधारित ये book है दोस्तों इस book के साथ आप लोगों को प्रैटिक सकते हैं तो देख सकते हैं दोस्तों यहां पर दिया गया है physical PT जिसमें फोर मेल कंडिडेट 1.6 km 6 मिनट 30 सकेंड में आप लोगों का रणिंग होगा 800 मिनट 4 मिनट में यहां पर female कंडिडेट को रणिंग होगा तो दोस्तों हम आप लोगों को physical center से सारी चीजे बताते चलें की कैसे टेस्ट हो रहा है कैसे फीजीकल हो रहा है कैसे टोकुमेंट टेस्ट हो रहा है तो आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे और देखे दोस्तों यहां पर सारी चीजे बताया गया है और यहाँ पर आप लोगों को बता दिया गया है कि आप लोगों को जो admit card है वह 10 डेज पहले physical से 10 डेज पहले जारी कर दिया जेगा तो दोस्तों आप लोगों का जो फीजिकल है वह फरवरी में होगा क्योंकि जनवरी में आप लोगों का SSC GD का एक्जाम है इसलिए आप लोगों का फीजिकल फरवरी में कराया जाएगा ये भी सबको पता है और तयारी में लग जाएगे फीजिकल में क्योंकि इसमें आप ल में 2022 की भरती में तो आप लोग कॉमेंट कर दीजिए कि वीडियो कैसा लगा मिलते रहे नेक्स्टी वीडियो में जाहिंद उबंदे मात्रम